तो इस वीडियो में हमें एक प्राइवेट रेजिदेंशल स्कूल में काफी सारी वेकंसी आई हुई हैं जिसमें प्रिंसिपल के लिए भी पोदिशन है और उसके अलावा PGT's, TGT's और PRT's की वेकंसी हैं बहुत सारे अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए तो आप आपकी आप से अपलाई कर सकते हैं साथ ही अगर आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि डेली बेसिस पे हम काफी सारी वेकंसी डालते रहते हैं और वो आप तक पहुचती रहेंगी अगर आप उसे सब्सक्राइब करने के ब आपको डीटियल उनकी मिल जाएंगी अगर आप उसको जॉइन करना चाहें तो आप उसको भी कर सकते हैं तो आएए मैं दिखाता हूं कि यह वेकंसी कहां पे हैं तो यह एक निउस्पेपर एड़िजमेंट है और यह कल के निउस्पेपर में था यानि 29 नवेंबर के निउ स्कूल के लिए उसके अलाबा पीजीटी की रिक्वाइरमेंट है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायलोजी, मैट्स, कॉमर्स, एकनोमिक्स, पॉलिटिकल साइन्स, हिस्ट्री, जिग्रेफी, इंग्लिश और आईपी और फिजिकल एडुकेशन के लिए फिर टीजीटी और पी मेल और फिमेल दोनों के लिए एक रेजिदेंशल स्कूल है सोनीपत में हरियाना में और काफी बड़ा एडुकेशन ग्रुप है इनकी युनिवरस्टी भी है एक्चली और उसी के अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट्स है और ये स्कूल भी अलग से उसी ग्रुप का बेस तरफ चंडीगड की तरफ बेसिकली और डीटेल्ड क्वालिफिकेशन रिक्वायर्मेंट इसमें मेंशन नहीं है बट आप रजूम कर सकते हैं कि पीजटी के लिए आपका पोस्ट ग्राइशन कंप्लीट होना चाहिए साथ में बीएड और अगर आपको रेलेवेंट एक्स करते हैं प्राइवेट स्कूल्स एक तो आपकी कम्यूनिकेशन इसकिल्स और दूसरा आपका रेलेवेंट एक्स्पीरियंस क्वालिफिकेशन अगर बहुत ज्यादा हाई नहीं है तबी भी कंसिडर कराया सकता है आपको अगर आप ये दोनों चीज़े आपके पास हैं तो इसमें ये मेंशन है कि आपको 10 दिन के अंदर एपलाई करना है और ये 29 नवेंबर का एडवर्टीजमेंट है मतलब आप आठ या नौ तारीक तक एपलाई कर सकते हैं इसके लिए नीचे इमेल आइडी दिया हुआ है jobs at rishikulvidyapete.edu.in और एक phone number भी वहाँ पे मेंशन है अगर चाहें तो आपने resume के साथ यहां पर उनको email कर सकते हैं और अपनी details mention कर सकते हैं ये जो है जैसा मैंने पहले ही बताया है सोरीपत में a school is CBAC से affiliated है और English Medium residential school है लब day boarding और residential दोनों इसमें हैं तो वह depend करता है कि वह requirement के हिसाब से आपको उधर भी रहने के लिए बोल सकते ह है या फिर अगर आप आस पास रहते हैं तो आप obviously travel भी कर सकते हैं वहां के लिए तो hope this was useful to you, we'll again come back to you with some more vacancies, thanks for watching.